नमस्कार दोस्तों, दो हज़ार चौबीस आंगनबाड़ी की तरफ से बिना परीक्षा के सीधी भर्ती निकल कर आ गई है। योग्यता दसवीं पास दो हज़ार चौबीस में अगर आपको भी आंगनबाड़ी की नौकरी चाहिए तो इसमें आपको देखिए कोई एग्जाम नहीं देना है। तेईस अगस्त दो हज़ार चौबीस तक आवेदन आप इसका कर सकते हैं। फॉर्म भरना इसका शुरू कर दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, पूरी जानकारी यहाँ पे देने वाले हैं कि कौन से राज्य के लिए भर्ती निकाला गया है। यहाँ पे महिलाओं को विशेष रूप से छूट मिलेगा, केवल महिलाएं इसके लिए आवेदन कर सकती हैं। इसके साथ आपको ये भी बता देंगे कि अलग अलग राज्यों में भर्ती कब तक निकल कर आ जाएगी, क्योंकि अभी और भी बहुत सारी वैकेंसी यहाँ पे निकल कर आने वाली है। तो बम्पर भर्ती दोस्तों है, आप इसके लिए आवेदन जरूर करिएगा। वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले वीडियो को तुरंत लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और नीचे कमेंट करके बता दीजिए कि आप किस राज्य से वीडियो देख रहे हैं, ताकि आपके राज्य में कौन कौन सी विभाग की वैकेंसी निकल कर आने वाली उसकी भी जानकारी आपके पास सबसे पहले पहुंचा जाए। इसके साथ आप कौन से डिपार्टमेंट में नौकरी करना चाहते हैं वो भी नीचे कमेंट करिएगा। तो चलिए पूरी जानकारी आपको यहाँ पे दे देते हैं कि दो हज़ार चौबीस के जो आंगनवाड़ी की वैकेंसी निकल कर आई है, आपको इसके लिए आवेदन कैसे करना है। इसके साथ दोस्तों वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा ताकि कोई भी जानकारी आपसे छूट ना पाए, सभी वैकेंसी का अपडेट सबसे पहले आपके पास पहुंचता रहे। तो चलिए पूरी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे प्रोवाइड कर देते हैं।
दोस्तों दो हज़ार चौबीस आंगनबाड़ी की तरफ से बिना परीक्षा के बड़ी भर्ती निकल कर आ गई है। अगस्त दो हज़ार चौबीस की लेटेस्ट भर्ती है। तेईस अगस्त तक आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। महिलाओं के लिए बहुत ही अच्छा मौका निकल कर आ गया, कोई भी एग्जाम नहीं देना है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कंप्लीट डिटेल ओपन होके आ गया है। दो हज़ार चौबीस आंगनबाड़ी की तरफ से बम्पर भर्ती निकल कर आ गई है। यहाँ पे देखिए आपकी आयु सीमा क्या है। इसके साथ यहाँ पे जो महिलाएं कक्षा दसवीं पास है वो लोग इसके लिए आवेदन कर सकती हैं। कक्षा दसवीं पास महिलाओं के लिए आंगनबाड़ी में बम्पर भर्ती निकल कर आ गई है। इसके साथ आपके राज्य में कब तक भर्ती निकल कर आ जाएगी उसकी भी जानकारी आपको देंगे। ये कौन से राज्य के लिए भर्ती निकाला गया, इसमें आपको वेतन कितना मिलेगी, इसके साथ इसमें आपको फॉर्म कैसे अप्लाई करना उसकी पूरी जानकारी आपको देने वाले हैं। अगर आप भी अगस्त दो हज़ार चौबीस में आंगनबाड़ी की नौकरी पाना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं कि anganwadi recruitment दो हज़ार चौबीस योग्यता नंबर ऑफ यहाँ पे देखिए वैकेंसी बता दिया गया। इसके साथ सबसे पहले योग्यता बताया गया, जो लोग कक्षा दसवीं पास है वो लोग आवेदन कर सकते हैं। नंबर ऑफ वैकेंसी देखिए बारह हज़ार पाँच सौ छाछठ पदों में से यहाँ पे देखिए फॉर्म भरना शुरू कर दिया गया है। ऑफलाइन आपको फॉर्म भरना पड़ेगा। अभी आपको इसका देखिए फॉर्म भी यहाँ पे ओपन करके दिखा देंगे, तो वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। यहाँ पे स्टार्टिंग डेट बता दिया गया कि इसका फॉर्म भरना शुरू कर दिया गया और तेईस अगस्त दो हज़ार चौबीस से पहले आपको इसके लिए आवेदन कर देना है। यहाँ पे देखिए यहाँ पे पढ़ सकते हैं apply link for top five government job दो हज़ार चौबीस की टॉप फाइव गवर्नमेंट जॉब अगर आपको देखना है तो यहाँ पे ओके करके आप यहाँ पे देख सकते हैं। अभी आपको उसकी भी जानकारी देने वाले हैं। जैसे कि आप यहाँ पे इस चीज़ को देख सकते हैं कि जो महिलाएं कक्षा दसवीं पास है वो लोग इसके लिए आवेदन कर सकती हैं। लेकिन यहाँ पे देखिए महिलाएं अभ्यर्थी किसी भी मान्यता प्राप्त देखिए संस्थान से कक्षा दसवीं उत्तीर्ण होनी चाहिए। इसके साथ देखिए महिला उम्मीदवार उस ग्राम पंचायत की स्थानीय निवास होनी चाहिए जिस ग्राम पंचायत के लिए आंगनबाड़ी केंद्र में वो आवेदन करना चाहती हैं, तो इस बात को ध्यान में रखिएगा। इसके साथ सैलरी यहाँ पे नौ हज़ार रुपये से लेकर चौदह हज़ार सात सौ रुपये पर मंथ आपको वेतन मिलने वाला है। इसके साथ इक्कीस साल से लेकर यहाँ पे चालीस साल तक का एज लिमिट रखा गया है, जिसमें देखिए कैटेगरी वाइज आपको छूट भी यहाँ पे दिया जा रहा है। जैसे कि आप यहाँ पे इस चीज़ को देख सकते हैं पिछड़ा वर्ग को इसके साथ यहाँ पे देखिए बताएगा कि चालीस साल तक का मैक्सिमम एज लिमिट यहाँ पे रखा गया है।
इसके साथ यहाँ पे देखिए फॉर्म भरने का फीस आपको नहीं देना है। इसके साथ आपको कोई भी यहाँ पे एग्जाम नहीं देना है। आप यहाँ पे देखिए बिना परीक्षा का आपको नौकरी मिल जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पे इस चीज़ को देख सकते हैं। और कौन कौन सा डॉक्यूमेंट लगने वाला है, क्योंकि ये देखिए जो वैकेंसी निकाला गया है राजस्थान के लिए वैकेंसी निकाला गया, तो आपको बताने वाले हैं। इसके साथ उत्तर प्रदेश हो गया, बिहार हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, इसके साथ राजस्थान के साथ देखिए यहाँ पे पश्चिम बंगाल हो गया, अलग अलग राज्यों में भर्ती कब तक निकल कर आ जाएगी उसकी भी जानकारी देने वाले हैं, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। इसके साथ यहाँ पे कक्षा दसवीं पास महिलाओं के लिए भी देखिए अगस्त दो हज़ार चौबीस की लेटेस्ट भर्ती लेके आ गए हैं, जिसका कि फॉर्म महिलाओं को भर देना, तो उसकी भी जानकारी यहाँ पे देने वाले हैं। सबसे पहले यहाँ पे आप डॉक्यूमेंट देख सकते हैं कौन कौन सा डॉक्यूमेंट आपको लगने वाला है फॉर्म भरने के लिए। तो यहाँ पे डॉक्यूमेंट का लिस्ट दिया गया, जिसमें दसवीं का मार्कशीट हो गया, इसके साथ यहाँ पे देखिए स्थानीय निवास प्रमाण पत्र हो गया, आधार कार्ड हो गया, राशन कार्ड हो गया, इसके साथ यहाँ पे देखिए आपका आयु प्रमाण पत्र हो गया, इसके साथ यहाँ पे देखिए आपका कंप्लीट डिटेल आपको देखने को मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ पे बताया गया है पासपोर्ट साइज आपको दो फोटो लगने वाला, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, इसके साथ आपका देखिए जो आपका सिग्नेचर यानी दोस्तों हस्ताक्षर है वो आपको यहाँ पे लगेगा। इसके साथ यहाँ पे पढ़ सकते हैं जॉब लोकेशन राजस्थान के लिए भर्ती निकाला गया है। यहाँ पे इसका देखिए ऑफिशियल आप नोटिफिकेशन भी ओपन कर सकते हैं। चलिए आपको इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन और एप्लीकेशन फॉर्म पीडीएफ में जो है उसको ओपन करके दिखा देते हैं। तो जैसे मैंने यहाँ पे ओके कर दिया, आप यहाँ पे देख सकते हैं आपके सामने इसका देखिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन ओपन होकर आ गया। कार्यालय उपदेश उपनिदेशक महिला एवं बाल विकास करौली राजस्थान के लिए यहाँ पे वैकेंसी निकाला गया। जैसे कि आप यहाँ पे इस चीज़ को देख सकते हैं, जिसमें से कि यहाँ पे देखिए अलग अलग जिलों की वैकेंसी है, जिसमें अभी देखिए तीन सौ तीन यहाँ पे तीन सौ तेईस वैकेंसी का फॉर्म भरना शुरू कर दिया गया। तेईस अगस्त दो हज़ार चौबीस तक आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे इस चीज़ को पढ़ सकते हैं, आपके सामने यहाँ पे कंप्लीट देखिए ऑफिशियल ये नोटिफिकेशन है आंगनबाड़ी की। यहाँ पे देखिए आप इस चीज़ को पढ़ सकते हैं। इसमें देखिए कार्यकर्ता हो गया, सहायिका हो गया, इसमें कुल पदों की संख्या भी बता दी गई है, जिसमें कि यहाँ पे देखिए आप पढ़ सकते हैं कि यहाँ पे जिस जिले से आप ये वीडियो देख रहे हैं उसी जिले में आप इसका फॉर्म भर सकते हैं। तो अभी आपको बता दें कि अलग अलग राज्यों में कब तक भर्ती निकल कर आ जाएगी। दोस्तों उससे पहले आप यहाँ पे देखिए apply link for top five government job का लिंक दिया गया। अगर आप इस पर ओके कर देंगे तो आपके सामने देखिए top five government job vacancy open होकर आ जाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं लेटेस्ट भर्ती ओपन होकर आ जाएगी, जिसमें कि आपको परीक्षा भी नहीं देना पड़ेगा। कक्षा दसवीं और बारहवीं पास वालों के लिए बहुत सारी ऐसी भर्ती निकल कर आ गई है जिसका फॉर्म जरूर भरिएगा। तो चलिए आपको बता देते हैं कि यहाँ पे आंगनबाड़ी की अलग अलग राज्यों में भर्ती कब तक निकल कर आ जाएगी। तो अगर आप भी दो हज़ार चौबीस में आंगनबाड़ी बनना चाहते हैं तो उत्तर प्रदेश, बिहार, राजस्थान, मध्य प्रदेश, इसके साथ देखिए देश के अलग अलग राज्यों में आंगनबाड़ी की नई भर्ती का नोटिफिकेशन जल्द आने वाला है। आप नीचे कमेंट करके बता सकते हैं कि भारत के आप किस राज्य से वीडियो देख रहे हैं, ताकि उस राज्य के भी आंगनबाड़ी के जैसे ही कोई अपडेट निकल कर आती है उसकी जानकारी सबसे पहले आपके पास पहुँचाया जाएगा। तो नीचे तुरंत कमेंट करके अपने राज्य का नाम बता दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा। यहाँ से हमारे टेलीग्राम ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप में ओके करके जुड़ जाइएगा, ताकि डेली गवर्नमेंट जॉब वैकेंसी का अपडेट सबसे पहले आपके पास पहुँचता रहे। मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।